महाराष्ट्र में आघाड़ी सरकार का पतन और uddhav thackeray की गद्दी छिनने के बाद में सियासी गलियारों में उठा राजनीतिक तूफान दोस्तों अभी बैठा नहीं है। eknath shinde की बगावत के बाद में uddhav thackeray के बेटे AdityaThackeray, sharad pawar की बेटी सुप्रिया सुले और भतीजे अजीत पवार की तरफ से जो शब्दों के सियासी तीर छोड़े गए थे, अब वही सियासी तीर उनकी मुश्किलें बढ़ाने वाले हैं। और इस बार अकेले ठाकरे नहीं बल्कि sharad pawar के भतीजे अजीत पवार और बेटी सुप्रिया सुले के खिलाफ में बड़ा एक्शन होने जा रहा है। eknath shinde गुट ने आज बड़ा ऐलान कर ठाकरे और पवार खेमे की नींद उड़ा दी है। पवार और ठाकरे के खिलाफ में शिंदे गुट का क्या बड़ा एक्शन लेने की दरअसल उनकी तरफ से ऐलान किया गया है, इस पर हम इस रिपोर्ट में विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन रिपोर्ट में आगे बढ़े उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को Subscribe कर लें और वीडियो पसंद आए तो Like जरूर करें। आपको याद होगा जब महाराष्ट्र में uddhav thackeray के खिलाफ में eknath shinde के साथ साथ तमाम विधायकों ने जब बगावत की थी, तब ठाकरे गुट और पवार गुट ऊल जुलूल आरोप लगाते हुए दिखाई दे रहे थे। उनकी ओर से कहा जा रहा था कि भारतीय जनता पार्टी ने पैसे देकर के uddhav thackeray के विधायकों को खरीदने का काम किया है। इतना ही नहीं, शिंदे समेत तमाम बागी विधायकों को AdityaThackeray ने देशद्रोह तक करार दे डाला था। इसी कड़ी में शिंदे गुट ने बड़ा एक्शन लेने की तैयारी कर ली है। दरअसल cm eknath shinde के नेतृत्व वाले बाला साहेब बंची shiv sena यानी कि बाला साहेब की shiv sena गुट के प्रवक्ता विजय शिवतारे ने कहा कि शिंदे गुट के समर्थक 50 विधायकों में से हर एक विधायक राष्ट्रवादी congress पार्टी के नेता अजीत पवार, सुप्रिया सुले और AdityaThackeray के खिलाफ में 50 करोड़ रुपए का मानहानि का दावा ठोकने जा रहा है। शिंदे गुट के इन 50 विधायकों पर विपक्षी नेताओं ने आरोप लगाया है कि इन्होंने 50-50 करोड़ रुपए लेकर के uddhav thackeray के नेतृत्व के खिलाफ में बगावत की है। विजय शिवतारे ने कहा कि ये सभी 50 विधायक अलग-अलग इन तीन नेताओं के खिलाफ में, तीन नेता कौन से? सुप्रिया सुले जो कि sharad pawar की बेटी हैं, अजीत पवार जो कि sharad pawar के भतीजे हैं और uddhav thackeray के लाडले AdityaThackeray के खिलाफ में 50 करोड़ रुपए का डिफेमेशन सूट फाइल करने जा रहे हैं। विजय शिवतारे ने यह ऐलान करते हुए कहा कि सुप्रिया सुले ने कहा था कि अगर ऐसा ही इल्जाम उन पर लगाया जाता तो वो मानहानि का दावा करती और सबूत मांगती। हमने उनकी सलाह को गंभीरता से लिया है। अब हम उन तीनों के खिलाफ में मानहानि का नोटिस देने जा रहे हैं। या तो वो तीनों सार्वजनिक रूप से माफी मांगे या फिर कोर्ट के सामने यह सबूत पेश करें कि इस तरीके से पैसों का लेन देन हुआ था। विजय शिवतारे ने कहा कि वे इस बात का ऐलान cm शिंदे उनके समर्थक विधायकों से बात करके उनकी तरफ से किया गया है और उनका कहना है कि ये झूठे आरोप बंद होने चाहिए और कोर्ट में अब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाना चाहिए। तो अब uddhav thackeray के बेटे AdityaThackeray sharad pawar और सुप्रिया सुले की मुश्किलें दोस्तों बहुत ही ज्यादा बढ़ने वाली हैं, क्योंकि जब से एकनाथ शिंदे के गुट ने बगावत की थी uddhav thackeray के खिलाफ में, जो तमाम विधायक उनके खिलाफ में जब बगावती सुर उठे थे, उसके बाद से ही आपको पता होगा कि सबसे पहले ये जो स्टेटमेंट देने का सिलसिला शुरू हुआ था वो हुआ था uddhav thackeray के बेटे AdityaThackeray की तरफ से। AdityaThackeray की तरफ से तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के जरिए, तमाम राजनीतिक मंच का इस्तेमाल करके, तमाम जो टीवी को इंटरव्यू दिए गए थे, news चैनल्स को जो इंटरव्यू दिए गए थे, उनमें यही दावा ठोका जा रहा था कि जितने भी विधायक हैं उन्होंने सीधे तौर पर देशद्रोह किया है, उन्होंने राजद्रोह किया है, गद्दारी की है और ऐसे में उन्हें माफ नहीं किया जा सकता। और उसके बाद में पैसे का भी जिक्र हुआ था कि इन तमाम विधायकों ने पैसों की दरअसल लालच में आकर के uddhav thackeray के खिलाफ में बगावत की और एकनाथ शिंदे गुट में शामिल हुए और ये सब भारतीय जनता पार्टी ने किया। और इसके अलावा अजीत पवार और सुप्रिया सुले ने तो यहां तक कह दिया था कि अगर आप लोगों ने पैसा नहीं लिया है तो फिर आप लोग शांत क्यों बैठे हो। यानी कि सुप्रिया सुले ने अपने ऊपर ये एग्जाम्पल देते हुए कहा था कि अगर मेरे खिलाफ में इस तरीके का एलिगेशन लगाया जाता तो मैं तो मानहानि का मुकदमा दायर करवा के फिर सबूत मांगती कि किस बेसिस पर कहा जा रहा है कि हमने पैसे लेकर के जो है अपने दल के खिलाफ में बगावत की थी। तो इसी आइडिया को अब इंप्लीमेंट करने जा रहा है एकनाथ शिंदे गुट, जो सितारे हैं उनकी तरफ से कहा गया है। एक तरीके से उन्होंने धन्यवाद दिया है सुप्रिया सुले को कि आपने जो आइडिया दिया है अब हम उसी आइडिया पर चलने की कोशिश करेंगे। और अब जो 50 विधायक हैं वो सभी 50 के 50 विधायक 50-50 करोड़ रुपए का मानहानि का मुकदमा अब कोर्ट में दायर करने जा रहे हैं सुप्रिया सुले और sharad pawar के भतीजे अजीत पवार और uddhav thackeray के लाडले AdityaThackeray के खिलाफ में। जैसे ही एकनाथ शिंदे गुट की तरफ से यह ऐलान किया जाता है, उधर पवार और uddhav thackeray के खेमे में हड़कंप मच गया है, क्योंकि उनकी तरफ से जो कहा जा रहा था उन्हें यही लगा कि हम राजनीतिक मंच का इस्तेमाल करके इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल करते रहेंगे, इस तरीके के गंभीर जो आरोप हैं वो एकनाथ शिंदे गुट के विधायकों पर लगाते रहेंगे और ये लोग तो हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहेंगे और जैसा कि वो इग्नोर करते चले आ रहे थे वही होता रहेगा। आपको पता होगा कि जब इनिशियल स्टेज पर जब एकनाथ शिंदे गुट की तरफ से भारतीय जनता पार्टी के साथ में मिलकर के सरकार बना ली गई, तो जब AdityaThackeray और जो तमाम चुटपुटिये नेता थे uddhav thackeray गुट के, उनकी तरफ से जब ये आरोप लगाए जाने शुरू किए गए तो उस समय दरअसल एकनाथ शिंदे गुट कहीं ना कहीं AdityaThackeray, uddhav thackeray और पूरे के पूरे ठाकरे परिवार पर सीधे तौर पर तीखा वार करते हुए नहीं दिखाई दे रहे थे। उनकी तरफ से जो भी स्टेटमेंट दिए जा रहे थे, उनकी तरफ से जो भी दरअसल बयानबाजी की जा रही थी राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में, उसको कहीं ना कहीं इग्नोर करने का काम किया जा रहा था। यानी कि शिंदे गुट का कोई भी विधायक ठाकरे परिवार के खिलाफ में कोई भी बयानबाजी करने से एक तरीके से बचता हुआ दिखाई दे रहा था, लेकिन अब सर से पानी ऊपर जा चुका है। आदित्य ठाकरे की जो अनुभवहीनता है, जो उनके पास में जो पॉलिटिकल दरअसल एक्सपीरियंस की जो कमी है, उसको कहीं ना कहीं बेनिफिट ऑफ डाउट देते हुए एकनाथ शिंदे गुट में जो उन्हें माफ करते चले आ रहे थे, अब उसका दरअसल वक्त जा चुका है। इसलिए अब 50-50 करोड़ रुपए का सीधे तौर पर डिफेमेशन सूट फाइल करने के लिए उन्होंने फरमान जारी कर दिया है और उन्होंने कहा है कि वो बहुत ही जल्द कोर्ट का रुख करेंगे और अब कोर्ट में ही दरअसल ये सब कुछ दूध का दूध पानी का पानी होगा कि कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ बोल रहा है। उन्होंने कहा है कि अगर जल्द से जल्द आदित्य ठाकरे, सुप्रिया सुले और शरद पवार उनके सामने आकर के माफी नहीं मांगते हैं या फिर इस बात का कोई सबूत नहीं देते हैं कि उन्होंने 50-50 करोड़ रुपए की घूस ली थी, 50 करोड़ रुपए लिए थे, उसके बाद वो बिक गए और uddhav thackeray के खिलाफ में बगावत कर दी, तो उनके खिलाफ में अब डिफेमेशन सूट फाइल किया जाएगा। यानी कि अब एकनाथ शिंदे गुट ने कहीं ना कहीं जो एक राजनीतिक जाल अब बिछा, बिछाया गया था uddhav thackeray sharad pawar की तरफ से, वो खुद ही उसमें अब फंसते हुए दिखाई दे रहे हैं। और सीधे तौर पर एकनाथ शिंदे गुट की तरफ से कह दिया गया है कि इन तीनों लोगों को, आदित्य ठाकरे, सुप्रिया सुले और अजीत पवार को सार्वजनिक जगह पर आकर के सार्वजनिक रूप से माफी मांगनी पड़ेगी कि जिस तरीके के उन्होंने स्टेटमेंट दिए हैं वो पूरी तरीके से गलत हैं, मिथ्या हैं, और अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो पचासों के पचास विधायक 50 करोड़ रुपए प्रति विधायक दरअसल मानहानि का दावा करेगा इनके खिलाफ में कोर्ट में। तो कोर्ट में बड़े एक्शन की तैयारी कर रहा है शिंदे गुट, जिससे कहीं ना कहीं ठाकरे और पवार खेमे में हड़कंप मचता हुआ दिखाई दे रहा है। इस पूरे के पूरे प्रकरण पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरी बड़ी खबर के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं कोई बड़ी खबर लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।